हलो फ्रेंड्स मैंने पिछले वीडियो में आपको बुंदे कैसे डालते है इसके बारे में बोला था आज मैं आगे कैसे बुना जाता है इसके बारे में बोलूँगे पहले तो ये मैंने पिछले बार जैसे बोला था वैसे ये बुंदे डाली है अब आगे कैसे बुनते है ये देखो पहले सीधी बुनाई ये जो सुई है ये ऐसे नीचे से डालने है और ऐसे ये पूरी लाइड मैंने सीधी बुनाई से कम्प्लिट की है अब पिछले साइड से भी हमको सीधा ही बुनाई ये देखें है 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 कि देखें अगर दोनों सैडसे हमने सीधा बुना तो इस तरह से आपको बुनाई दिखाई देगी यह देखे और अगर ज्यादा भी बून लिया तो यह हमने दोनों साइड से सीधी बुनाई बुनने के बाद ऐसे दिखता है यह देखे इधर से ऐसे और इस साइड से भी सेम डिजाइन नजर आएगा अब हम नेक्स्ट उल्टी बुनाई उल्टी बुनाई में हमको यह जो सुई है यह उपर से डालनी है इसे यह देखे यह इसे उपर से बुनना है अब यह भी हम दोनों साइड से उल्टी ही बुनाई करेंगे कम्प्रिट करेंगे कि एक स्वाइन अबते ही तौकर Сबेबरा पक्साइब बुनाई करेंगे ग्राय हुआ झाले वो में हम उन्या var पन्हों नच्पान की यी लाद है कि लाद नच्पपन की सान्हों गिस लाद जाई है अब ये पूरा हमने दोनों सैड से उल्टा बुना है अगर हमने एक सैड से सीधा और एक सैड से उल्टा बुना तो अलग डिजाइन लगेगा लेकिन दोनों सैड से अगर ये देखे ये पहले वाला जो है ये सीधा था और ये जो यहां पर ग्याप है यहां उपर से हमने दो दोनों साइड से उल्टा बुना है इसलिए क्या है दोनों साइड से हमने सीधा भी बुना तो सेम डिजाइन आएगा और दोनों साइड से उल्टा भी बुना तो भी सेम डिजाइन आएगा लेकिन अगर एक साइड से उल्टा और एक साइड से सीधा बुना तो अब इस सीधा बुनेंगे तो अलग डिजाइन नज़र आएगा वो देखे अब यह हम सीधा बुन रहे है अब इस सैड़ से उल्टा बुनेंगे झाल झाल पाफगा वो दिरीचरो घEROगा हो गया है Państwo कि झाल धंगे है स Optimus чет दृड़ कि झाल नज़र आईट। झाल बुने धिल्म गया है झाल झाल बुने्छंधे नश्याद connected अब इस साइड से सीधा जिस साइड से हम सीधा बुनते उसी साइड से ये जो है न ऐसी डिजाइन लगेगी ये देखिए ये अलग डिजाइन है और पिछली साइड से ये ऐसी लगेगी लेकिन अगर दोनों साइड से उल्टा या दोनों साइड से सीधा बुना तो इस तरह से डिजाइन आएगी नजर और एक सड़ से उल्टा और एक सड़ से सिधा बुना तो ऐसी नज़र आएगे ये वेनी जैसे नज़र आती है थैंक यू फ्रेंड्स अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो आप लाइक और शेयर किजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करना न भूलिए थैंक यू